Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए कॉटन मिक्स सिल्क की साड़ी जो है तो उसकी draping style लेकर आई हूँ। एक कॉटन की जो साड़ी होती है वो थोड़ा सा हार्ड होती है, अच्छी तरीके से ड्रेप वगैरह नहीं हो पाती। तो चलिए इसको हम इजीली कैसे ड्रेप करते हैं तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही ब्यूटीफुल सी साड़ी है, बहुत ही सुंदर है और I hope मैं आपको जो ट्रिक्स और टिप्स बताने वाली हूँ वो आपको पसंद आएंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट राउंड कंप्लीट करने के बाद जो साड़ी का पल्लू का पोर्शन है वो भी मैंने लिया है और सामने की तरफ लेकर यहाँ पर अब हम इसकी प्लीट्स बनाएंगे। अभी कॉटन की जो साड़ी होती है उसके प्लीट्स बनाते वक्त कभी भी उसको जो है तो हम अगर किसी पिन से सिक्योर वगैरह करते हैं तो एकदम से परफेक्टली वो आते हैं, नहीं तो कॉटन की साड़ी एकदम से फूला फूला लुक हमें देती है, जिसकी वजह से आपका पूरा जो लुक है वो बिगड़ सकता है और फूला फूला जो रैपिंग है वो अच्छा भी नहीं लगता और उसको कैरी करना भी थोड़ा सा ईजी नहीं होता। सो इसका जो ब्यूटीफुल सा पल्लू है उसको अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से पल्लू की प्लीट्स बनाएंगे। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा बड़ा पल्लू का पोर्शन रखना चाहूँगी, जो चौड़ी प्लीट्स होती है किसी को पसंद आती है तो उस तरीके से मैं आपको बताना चाहूँगी कि चौड़ी प्लीट्स में भी हमारा जो लुक है वो एकदम से बहुत ही सुंदर आता है। और ये जो साड़ी है इसकी जो बॉर्डर है वो चौड़ी दी हुई है, सो साड़ी का जो लुक है वो इसी पर डिपेंड है, बहुत ही सुंदर लगता है। सो यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से पल्लू का जो पोर्शन है मैंने बना लिया है और इसको जो कपड़े की पिन वगैरह आती है उसे मैंने सिक्योर कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर शोल्डर पर, लेफ्ट शोल्डर पर डालकर इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर किया है और जो सामने के प्लीट्स है उसको भी हमें अच्छी तरीके से बनाना है। अभी आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके का यहाँ पर पोर्शन रखना चाहते हैं। बॉक्स टाइप अगर आप यहाँ पर बनाना चाहते हैं तो उस तरीके से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर नॉर्मली रखा है, थोड़ा सा नीचे लेते हुए एक पिन मैंने वहाँ पर लगा दी है। अब यहाँ पर इस तरीके से अब हम क्या करेंगे, सामने के वहाँ पर ये बॉर्डर लाएंगे और यहाँ पर ये प्लेन बॉर्डर दी हुई है। सो इस तरीके से लाते हुए अब मैं इसको एक सेफ्टी पिन से यहाँ पर सिक्योर करूँगी, क्योंकि कॉटन की साड़ी है, अगर फुला फुला लुक आपको नहीं चाहिए तो ये ट्रिक का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। यहाँ पर इस तरीके से अगर आप पिन लगाते हैं, अच्छी तरीके से उसको सिक्योर करते हैं और कॉटन की साड़ी में पहले कभी भी पल्लू लगा लीजिएगा, इससे हमारी जो नीचे की प्लीट्स वगैरह है वो फ्रंट वाली जो प्लीट्स वगैरह होती है वो ईजी हो जाता है बनाना और ज़्यादा फुला फुला लुक नहीं देती।
और कॉटन की साड़ी ड्रैप करते वक्त हमें किसी की ज़रूरत पड़ती है, कोई हमारे प्लीट्स वगैरह अगर अच्छी तरीके से बना देंगे तो अच्छा हो जाता है, ईजी हो जाता है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा, आप अगर इस तरीके से बनाते हैं और थोड़ा थोड़ा उसको प्रेस करते जाते हैं, अच्छी तरीके से प्रेस करना है, तो आप ही खुद ही इसकी प्लीट्स बना सकते हैं और अच्छी तरीके से बनाएंगे। और मेरी बहुत सारी वीडियोज़ है जिस पर मैंने प्लीट्स, फ्रंट प्लीट्स किस तरीके से बनाना वगैरह है वो बताया हुआ है, आप चाहे तो वो भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक जो ब्रोच की पिन आती है उसको लगा लिया है और उसको लगा कर अच्छी तरीके से इसको मैंने सेट कर लिया है। अब मैं कॉटन की जो साड़ी है उसको दो तरीके से पल्लू की जो ड्रैपिंग है वो आपको दिखाना चाहूँगी। सो फर्स्ट वाला जो लुक है तो नॉर्मली इसी तरीके से हमारा आया है। आपके पास अगर कोई मिरर वगैरह है तो आप उस पर देखकर देख सकते हैं कि किस तरीके से लुक आया है। सो हमें ईजी हो जाता है। तो देखिएगा इस तरीके का फर्स्ट वाला जो ड्रैपिंग है स्टाइल वो कंप्लीट हो चुका है और आप देख सकते हैं कहीं पर भी फूला फूला लुक नहीं है। और नीचे जो प्लेट्स है वो साड़ी एकदम से हार्ड है, इस वजह से इस तरीके से हो रहे हैं, लेकिन फिर भी बहुत ही परफेक्ट है क्योंकि इस तरीके की जो साड़ी है वो जल्दी रैप नहीं हो पाती। और इजीली मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से हम इसको वेयर करेंगे तो हमारा जो लुक है वो नेचुरली बहुत ही सुंदर आता है। और ये साड़ी मुझे बहुत पसंद आई, बहुत ही सुंदर है और इस पर छोटे छोटे चेक्स भी किए हुए हैं जो कि अपने आप में ही बहुत ही खास है। और पिंक कलर की बॉर्डर है, इसकी वजह से बहुत ही सुंदर ये लुक लगता है। I hope आपको ये पसंद आई होगी। सो देखिएगा इस तरीके से हम जो है तो अब फर्स्ट जो ड्रैपिंग है मैंने आपको दिखा दी है। अब जो पल्लू का पोर्शन है मैं आपको अलग तरीके से भी बताना चाहूँगी। यहाँ पर हमने जो पिन्स वगैरह लगाए थे वो भी मैं निकाल लूँगी। तो देखिएगा एकदम से परफेक्टली हमारी जो पल्लू का जो प्लीट्स है वो भी अच्छी तरीके से लग रहे हैं और एकदम से कहीं भी फूला फूला लुक यहाँ पर हमें नहीं लग रहा है। और नीचे के प्लीट्स वगैरह भी बहुत ही अच्छे आए हैं। और आप एक बार पूरा जो ड्रैपिंग होता है उसको बनाने के बाद थोड़ा सा हाथ से अगर पूरी प्रेस करते हैं थोड़ा सा साड़ी को तो एकदम से परफेक्टली हमारी रैपिंग लगती है और एकदम से अच्छा हमारा जो लुक है वो भी आता है। सो बहुत ही सुंदर ये ड्रैपिंग आई हुई है। अब देखिएगा यहाँ पर जो पल्लू का पोर्शन हमने लगाया है वो पल्लू का जो पोर्शन है उसको मैं थोड़ा सा अलग आपको दिखाना चाहूँगी। यहाँ पर जो पिन्स वगैरह लगाए थे वो पिन मैं निकाल लूँगी और जो पल्लू के जो ऊपर की प्लीट है उसको हमें वैसे ही रहने देना है और अंदर का जो प्लीट्स है वो सारी बाहर निकालेंगे इस तरीके से। जो दोनों बॉर्डर है उसको इस तरीके से रहने देंगे और ये जो प्लीट्स है वो सारे निकाल लेंगे और एक सेफ्टी पिन से ऊपर की तरफ सिक्योर करेंगे। तो ये लुक भी बहुत ही सुंदर लगता है। हमारी मम्मी सासू माँ वगैरह इस तरीके की जो साड़ीज़ है इस तरीके से पहनना उनको पल्लू बहुत ही पसंद आता है। सो इस तरीके से भी लुक बहुत ही सुंदर लगता है। किसी भी पार्टी फंक्शन में हम इसको ईजीली वेयर कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा लुक भी हमें देता है। और मुझे भी इस तरीके की अगर कॉटन की साड़ी हो जिसकी BROAD BORDER वगैरह है तो उसको अगर आप इस स्टाइल में ड्रैप करते हैं इस तरीके से अगर आपका लुक आपको चाहिए तो बहुत ही सुंदर ये लगता है। सो इसको भी एक बार एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही सुंदर ये लगता है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस करना है ताकि आगे आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशंस को आप मिस ना कर सकें। और आप चाहे तो मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और देखिएगा बहुत ही सुंदर लुक ये आया है। आपको ये draping style कैसी लगी, साड़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप क्या देखना चाहते हैं ये भी मुझे बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।